बॉलीवुड में अपनी लगातार फ़िल्में फ्लॉप होने की वजह से अब अक्षय कुमार को आ गई अकल। दरअसल इन दिनों बॉलीवुड बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है, क्योंकि हर छोटे से बड़े स्टार की फ़िल्में इन दिनों बॉक्स ऑफ़िस पर बुरे तरीके से फ्लॉप हो रही है। ऐसे में बॉलीवुड के काफ़ी सारे बड़े प्रोड्यूसर्स और एक्टर्स की चिंता बढ़ गई है। वहीं हाल ही में बॉलीवुड के जाने माने सुपरस्टार अक्षय कुमार ने बॉक्स ऑफ़िस पर अपनी फ़िल्मों की खराब परफॉर्मेंस पर बात की है। दरअसल अक्षय कुमार की आने वाली फ़िल्म कठपुतली के ट्रेलर लॉन्च के दौरान मीडिया ने अक्षय कुमार से उनकी फ़िल्मों के खराब प्रदर्शन को लेकर सवाल किया। मीडिया ने उनसे पूछा कि आखिर ऐसी क्या वजह है जिनसे उनकी फ़िल्में बॉक्स ऑफ़िस पर बुरे तरीके से फ्लॉप हो रही है। इस पर अक्षय कुमार ने मीडिया को जवाब देते हुए कहा कि जो हमारी फ़िल्में हैं वो बॉक्स ऑफ़िस पर इन दिनों बुरे तरीके से फ्लॉप हो रही है। सिर्फ़ ऐसा ही नहीं कि एक वर्ग की फ़िल्में फ्लॉप हो रही है, लगभग सभी प्रोडक्शन हाउस और बड़े एक्टर्स की फ़िल्में फ्लॉप हो रही है। इसमें किसी और की गलती नहीं है, बल्कि हमारी कमी की वजह से फ़िल्में नहीं चल रही है। मैं तो कहता हूँ कि मेरी गलती की वजह से मेरी फ़िल्में नहीं चली है। अक्षय ने आगे कहा कि ऐसे में पूरे बॉलीवुड को सोचना चाहिए कि आखिर वो ऐसी कौन सी गलती कर रहे हैं जिससे उनकी फ़िल्में बुरे तरीके से फ्लॉप हो रही है। हम लोगों को यह समझना होगा कि ऑडियंस आखिर क्या चाहती है। साथ ही मैं अपनी आने वाली फ़िल्मों में अपनी तरफ़ से बदलाव करना चाहता हूँ। खुद की फ़िल्मों के फ्लॉप होने पर किसी दूसरे को ब्लेम करना बिल्कुल ही गलत है। अगर मेरी फ़िल्में फ्लॉप होती है तो मैं इसके लिए खुद को दोषी मानता हूँ। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें कि इस साल अक्षय कुमार की तीन फ़िल्में रिलीज़ हुई, जिसमें सम्राट पृथ्वीराज, बच्चन पांडे और Rakshabandan शामिल है। और ये तीनों फ़िल्में बॉक्स ऑफ़िस पर बुरे तरीके से फ्लॉप हुई है। इन तीनों फ़िल्मों के फ्लॉप होने की वजह से अक्षय कुमार के मार्केट और उनके स्टारडम पर गहरा असर पड़ा है। ऐसे अक्षय कुमार बॉलीवुड में सबसे ज़्यादा फ़िल्में करने के लिए जाने जाते हैं। एक साल में वो कम से कम पाँच फ़िल्में करते हैं और लगभग सारी फ़िल्में हिट होती है। लेकिन कोविड के बाद बॉलीवुड के हर एक्टर के लिए बॉक्स ऑफ़िस पर फ़िल्में फ्लॉप होना एक बुरे सपने की तरह हो गया है, जिसमें बॉलीवुड के कई बड़े सुपरस्टार शामिल है। इसी के साथ बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्टनिस्ट कहे जाने वाले, बॉलीवुड के गेम चेंजर कहे जाने वाले आमिर खान की फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा भी रिलीज़ हुई। और आपको जान के हैरानी होगी कि ये फ़िल्म मात्र तीन दिनों में फ्लॉप हो गई, जो आमिर खान बॉलीवुड के गेम चेंजर माने जाते हैं। उनकी फ़िल्में हमेशा बॉक्स ऑफ़िस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई करती है। लोगों को इस बार पूरी उम्मीद थी कि आमिर खान की फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा इस बार बॉक्स ऑफ़िस पर कुछ कमाल कर पाएगी, साथ ही बॉलीवुड की इज़्ज़त बचाएगी। लेकिन यहाँ पर तो आमिर खान खुद की इज़्ज़त नहीं बचा पाए। ऐसे में यह कहना बहुत ही सही होगा कि बॉलीवुड को अब समझने की ज़रूरत है कि आखिर ऑडियंस को क्या चाहिए। लगता है इस बार की बात अक्षय कुमार के तो पल्ले पड़ गई, लेकिन पूरे बॉलीवुड के पल्ले पड़ना अभी बाकी है, क्योंकि एक तरफ़ उनके सामने साउथ इंडस्ट्री की फ़िल्में बॉक्स ऑफ़िस पर ताबड़तोड़ कमाई कर रही है और काफ़ी अच्छा ऑडियंस का प्यार उन्हें मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ़ बॉलीवुड हर दिन अपनी नई फ़िल्म के साथ दलदल में फंसता जा रहा है। खैर, अब आशा करते हैं कि ये बात बॉलीवुड वालों को जल्द से जल्द समझ में आ जाए, वरना बॉलीवुड को इंडिया की नंबर वन इंडस्ट्री से नंबर ज़ीरो इंडस्ट्री बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। खैर दोस्तों, आपके इस बारे में क्या सोचना है कमेंट बॉक्स अपनी राय ज़रूर लिखें।